हेलो फ्रेंड्स, जय श्री कृष्णा। I hope आप सभी अच्छे होंगे, सेफ होंगे, स्वस्थ होंगे, प्रोटेक्टेड होंगे। तो चलिए देखते हैं आज आपको Kaali Maa क्या मैसेज देना चाहती हैं, क्या गाइडेंस है आपके लिए। देखते हैं आज Kaali Maa की आपके लिए क्या गाइडेंस है, क्या ब्लेसिंग्स हैं आपके लिए। Nataraj, blessings of creative thinking. Okay, तो यहाँ पे आप अगर कुछ ऐसा करना चाहते हैं जहाँ पे आप समझ नहीं पा रहे हैं कि किस तरीके से करें, क्या आइडियाज़ आपको नहीं आ रहे हैं, ओके, या कुछ आप नई शुरुआत करना चाहते हैं तो वहाँ पे आपको नहीं समझ में आ रहा है कि किस तरीके से करें, तो यहाँ पे आपको क्रिएटिव थिंकिंग की यहाँ पे ब्लेसिंग्स दे रहे हैं। यहाँ पे Kaali Maa आपको आपके इस तरीके की ब्लेसिंग्स दे रही हैं कि आप जो काम करना चाहते हैं वहाँ पे आप अपनी क्रिएटिविटी को यूज़ कर पाएंगे, ओके, और अभी तक नहीं कर पा रहे थे, इस तरीके का मुझे फील हो रहा है। Raksha Kali, blessings of protection from natural disasters and accidents. यहाँ पे रक्षा काली आपको रक्षा प्रोटेक्शन की ब्लेसिंग्स दे रही हैं from natural disaster and accidents. यहाँ पे अगर आप ट्रैवलिंग करते हैं या आपको आना जाना पड़ता है, कुछ ऐसी ज-, ऐसी चीज़ें हैं जहाँ पे आप ये सोच रहे थे कि आप प्रोटेक्टेड हैं कि नहीं, आपको इस ट्रैवलिंग के दौरान कोई प्रॉब्लम तो नहीं होगी, आप कहीं बाहर जा रहे हैं, जाना चाहते हैं और सिर्फ आप इस डर से नहीं जा पा रहे थे कि आप सुरक्षित हैं कि नहीं, ये ट्रैवल्स आपको प्रोटेक्ट, आप प्रोटेक्ट रहेंगे कि नहीं रहेंगे, तो ये आपको Kaali Maa कहना चाहती हैं कि आप पूरी तरीके से प्रोटेक्टेड हैं, आप घबराएं नहीं, ओके। और उसके बाद देखिए आया है Adi Yogi, blessings of yoga knowledge from the first guru, connect with your inner self. Oh wow, blessings of yoga knowledge from the first guru. तो यहाँ पे आपके अगर गुरु हैं, ओके, आपके जीवन में आप, आपके गुरुदेव जो हैं उनका आशीर्वाद आपको मिल रहा है, मिल रहा है, ओके। आप का आशीर्वाद इस तरीके से मिल रहा है कि आप उनकी एनर्जी से कनेक्ट हो रहे हैं या होना चाहते हैं, तो आपको उनके नाम जप करना है, उनका ध्यान करना है, या आप कुछ भी नहीं कर पाते हैं तो सिर्फ आंखें बंद करके उन्हें याद कीजिए, उन्हें प्रणाम कीजिए, मेडिटेशन कीजिए और उनका, उनके, उनसे कनेक्ट होइए, उनका ध्यान कीजिए। इस तरीके से आपको कहा जा रहा है। और अगर आप कर रहे हैं, जो व्यूअर्स इस तरीके से कर रहे हैं, तो यहाँ पे उनको ब्लेसिंग्स मिल रही हैं उनके गुरुदेव की। और साथ में आपको ये कहा जा रहा है कि connect with your inner self, आपको मेडिटेशन करने के लिए कहा जा रहा है, ओके। आप अगर आप बहुत ज़्यादा इस वक्त विचलित हैं किसी चीज़ को लेकर के, किसी पर्सन को लेकर के, किसी सिचुएशन को लेकर के, तो यहाँ पे आपको अपने इनर सेल्फ से कनेक्ट होने के लिए कहा जा रहा है। मतलब आप थोड़ी देर खुद को समय दीजिए, ओके, हर चीज़ को पॉज दीजिए, साइलेंट हो जाइए और थोड़ी देर अपने आप को आइसोलेट करके खुद को समय देने के लिए कहा जा रहा है। ओके, मेडिटेशन कीजिए, अपने ईश्वर के साथ कनेक्ट होइए, उनसे बातें कीजिए। अगर आपको इस वक्त किसी चीज़ को लेकर के किसी पर्सन से आप हर्ट हैं तो अगर आपको रोना आ रहा है तो आप रो भी लीजिए। इस तरीके से आपको ये गाइडेंस दी जा रही है। ब्रह्मचारी, your determination and hard work will be fruitful. देखिए आपको यहाँ पे Kaali Maa कहना चाहती हैं कि आप क्यों परेशान हो रहे हैं, आप क्यों इतना अपने माइंड को डिस्टर्ब कर रहे हैं, अपने आप को डिस्टर्ब कर रहे हैं। ओके, इस तरीके से जब आप कर रहे हैं तो Kaali Maa को बहुत बुरा लगता है जब आप अपने आप को इस तरीके से परेशान करते हैं। ओके, तो Kaali Maa आपसे कहना चाहती हैं कि आप अपने आप को क्यों इतना परेशान कर रहे हैं। जो आपने डिटर्मिनेशन दिखाया है, जो हार्डवर्क आप कर रहे हैं, जिस भी एरिया में व्यूअर्स आप कर रहे हैं ना, जिस भी क्षेत्र में आप लगे हुए हैं, पूरा विश्वास करके अपने काम कर रहे हैं, आप पूरी ऑनेस्टी के साथ अपना हार्डवर्क कर रहे हैं, आप पूरे डिटर्मिनेशन के साथ अपने एफर्ट्स लगा रहे हैं। ओके, या फिर आप किसी पर्सन के लिए देख रहे हैं और आपने पूरा डिवोशन उनके साथ रखा है, उनके प्रति आपने पूरा डिवोशन रखा है। आपके जीवन में सोलमेट्स भी आए होंगे या कार्मिक्स भी होंगे, लेकिन आपने उनको साइड में रखते हुए, उन पर ध्यान ना देते हुए अपना फोकस सिर्फ और सिर्फ अपने पर्सन, अपने काउंटर पार्ट पर ही रखा है। तो यहाँ पे Kaali Maa आपको कहना चाहती हैं कि आपने जो किया है उसका, आपने जो एफर्ट्स डाले हैं उसका फ्रूटफुल रिजल्ट आपको यहाँ पे जल्दी ही मिलेगा। ओके, और साथ ही मुझे यहाँ पे आप मिड ऑफ द जर्नी में हैं, आप ट्विन फ्लेम जर्नी में हैं, आप भक्ति के मार्ग पर हैं, आप मेडिटेशन कर रहे हैं, तो यहाँ पे आपका थर्ड आई ज़रूर एक्टिवेट हो रहा है। ओके, थर्ड आई हो सकता है आपको यहाँ पे थर्ड आई जहाँ पे आईब्रोज के मिड ऑफ द पॉइंट होता है वहाँ पे आपको हैवीनेस फील होती हो, भारीपन लगता हो, आपको फॉरहेड में हैवीपन, हैवीपन लगता हो थोड़ा। ओके, इस तरीके से, या कुछ और भी आपको ऐसा फील होता हो, थोड़ा डिजीनेस भी फील हो सकता है कभी-कभी। तो ये आपके इसी चीज़ के लग, सिम्टम्स हैं कि आपका थर्ड आई यहाँ पे एक्टिवेट हो रहा है। या हो सकता है आपको जब भी आप आइज़ क्लोज करते हो तो यहाँ पे आईब्रोज के बीच में जहाँ पे थर्ड आई होता है वहाँ पे आपको ब्लू कलर की या एनर्जी इस तरीके से लाइट फील होती हो या आपको हैवीनेस फील होती हो। ओके, तो ये इसी का, यही, ये, इसी वजह से हो रहा है कि आपका थर्ड आई यहाँ पे एक्टिवेट हो रहा है। ओके, और जब आपका थर्ड आई एक्टिवेट हो रहा है तो मुझे इंट्यूशन ये आ रहा है कि आप जल्दी ही अपना सोल पर्पस भी शुरू कर पाएंगे। यहाँ पे अगर आप ट्विन फ्लेम जर्नी में हैं, आप भक्ति के मार्ग पर हैं, स्पिरिचुअल पाथ पर हैं। दक्षिणा काली भाव, thank you mumma. Blessings of long life, तो यहाँ पे आपको लॉन्ग लाइफ की यहाँ पे ब्लेसिंग्स दे रही हैं माँ आपको।
इतना प्यारा, इतनी प्यारा कार्ड है, देखिए कितनी प्यारी एनर्जीज हैं इस कार्ड की। I hope आप देख पा रहे होंगे कितना प्यारा, कितनी ब्लेसिंग्स से भरा हुआ मुझे लग रहा है इस वक्त। तो आपको माँ जो है, काली माँ जो है, यहाँ पे लॉन्ग लाइफ की ब्लेसिंग्स दे रही हैं और साथ ही माँ कहना चाहती हैं कि अपने ऊपर इतना ज़्यादा बोझ ना लें, इतना ज़्यादा बर्डन ना लें, क्योंकि आपके जीवन का जो भार है वो काली माँ ने लिया हुआ है। ओके, तो यहाँ पे उन पर ट्रस्ट रखिए, उन पर सरेंडर कर दीजिए। इस वक्त आपके जीवन में जो भी सिचुएशन है वो काली माँ देख रही हैं। ओके, वो संभाल लेंगे उन्हें। आपके लिए आपको कुछ नहीं करना है, आपको सिर्फ अपना, अपने ऊपर ध्यान रखना है और काली माँ पर ट्रस्ट रखना है। ओके, अगर आप कुछ नहीं कर पाते हैं थोड़ा पॉज लीजिए, थोड़ा सा आप अपने ऊपर समय दीजिए। ओके, हर चीज़ से और ज़्यादा से ज़्यादा अपना समय जो है ना अपने क्रिएटिविटी पर ध्यान दीजिए। आपको अगर आप इस वक्त डिस्टर्ब हैं तो कुछ ऐसा कीजिए जो आपके मन को खुशी दे। ओके, ये आपको माँ कहना चाहती हैं। Chandrashekhar, blessings of good luck. वाह, देखिए यहाँ पे काली माँ जो है वो दे रही हैं ब्लेसिंग्स ऑफ लॉन्ग लाइफ और यहाँ पे महादेव बाबा जो है वो दे रहे हैं आपको ब्लेसिंग्स ऑफ गुड लक। तो शिव शक्ति की एनर्जी मुझे फील हो रही है यहाँ पे ये दोनों कार्ड्स को देख करके। एक सेकेंड, दोनों कार्ड्स को आप देख रहे हैं, ये शिव शक्ति की एनर्जी मुझे फील हो रही है। तो यहाँ पे जब शिव शक्ति की एनर्जी है तो यहाँ पे डेफिनेटली यूनियन की भी एनर्जी है। आपको यूनियन की, आपको यूनियन की भी ब्लेसिंग्स यहाँ पे शिव शक्ति दे रहे हैं काली माँ और महादेव बाबा। आपके जीवन में आपका जो एक नकारात्मक फेस चल रहा था ना, एक पेन वाला जो फेस चल रहा था, वो यहाँ पे ख़त्म हो रहा है। आपके फिर से एक नई शुरुआत हो रही है, न्यू बिगनिंग हो रही है यहाँ पे। ओके, और ये आपकी भक्ति का प्रभाव है, भक्ति का प्रभाव है। आप जो नाम जप कर रहे हैं, जिस तरीके से आप शिव शक्ति को याद कर रहे हैं, उनका नाम जप कर रहे हैं, या काली माँ का या शिव जी का, महादेव बाबा का आप नाम जप कर रहे हैं ना, तो वही भक्ति का प्रभाव है यहाँ पे कि आपको इतनी प्यारी ब्लेसिंग्स यहाँ पे मिल रही है। ओके व्यूअर्स, तो ये थी आज काली माँ की ब्लेसिंग्स आपके लिए। I hope आपको अच्छी लगी हो और गाइडेंस ज़रूर फॉलो कीजिए। ओके, आप जो जिस पाथ पर भी हैं, जिस तरीके से आप अपने ईश्वर से कनेक्ट हो रहे हैं, वो बहुत ही बहुत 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 प्यारा कनेक्शन है आपका आपके ईष्ट से। उसी तरीके से फॉलो करते रहिए। ओके, और नाम जप ज़रूर कीजिए, आप बिल्कुल सही पाथ पर हैं व्यूअर्स। ओके, I hope आपको अच्छी लगी हो। प्लीज़ कमेंट में आके ज़रूर बताइएगा कि रीडिंग आपको कैसी लगी और जिनसे अगर कुछ रेजोनेट होता है तो वो भी बताइए प्लीज़। ओके, और चलिए मिलते हैं नेक्स्ट रीडिंग में ऐसी ही प्यारी ब्लेसिंग्स के साथ। तब तक आप अपना ध्यान रखिए। काली माँ आपके साथ है, मम्मा आपके साथ हैं, आपको घबराने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। ओके, विश्वास रखिए, जो हो रहा है वो आपके भले के लिए हो रहा है, आपके the best के लिए हो रहा है। ओके, तो फ्रेंड्स जय, चलिए मिलते हैं नेक्स्ट रीडिंग में। अपना ध्यान रखिए। ओके, जय श्री कृष्णा, गॉड ब्लेस you, जय माँ काली।